हिंदुस्तान का एक ऐसा मुसल्मान जिसने अपने देश की गरिमा के लिए जो किया वो जानकर हर एक भारतिय का सीना गर्व से चोड़ा हो जाएगा आपको जानकर हैरानी होगी कि हैदराबाद का एक मुसलिम शख्स ने देश की सुरक्षा के लिए पांच टन सोना दान कर दिया मेर उस्मान अली दुनिया के सबसे अमीर इनसान थे उनकी अमेरी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि उनका अपना खुद का बैंक था साल 1944 में उन्होंने ही स्टेट बैंक आफ हैदराबाद की स्टापना की जो बाद में भारतिय स्टेट बैंक में बदल गया वो 438 करोड रुपे की खीमत वाले हीरो को पेपर वेट की तर इस्तेमाल करते थे मीर उस्मान अली के पास इतनी दौलत थी कि वो अंबानी जैसे सेकड़ों लोगों को खरीद सकते थे उनके पास 236 अरब डॉलर के करीब संपती थी एक वक्त था जब दुनिया के सबसे अमीर इनसान थे मीर उस्मान साल 1937 में टाइमस मैग्जी ने उन्हें कवर पीछ पर जगह थी ये तिहास में पहली बार था जब किसी भारतिये को आजादी से पहले ही नियर आफ दी वर्ल्ड का रिकॉर्ड दी दिया गया पूरी दुनिया के सबसे अमीर उस्मान अली ने एक वक्त इटली और इंग्लेंड से भी बड़ी रियासतों पर राज किया वो हैदराबाद के नवाब महबूब अली खान के बेटी थे आजादी से पहले तक वो हैदराबाद के निजाम रहे और फिर जनवरी 1950 को हैदराबाद के पहले राज्य पर मुख बने मीर उस्मान अली भारतिये इतिहास में सबसे ज्यादा दान देने वाली शक्स है साल 1962 में भारत चीन युद्ध के वक मीर उस्मान ने भारती सरकार को पांच टन सोना दिया था जो कि किसी भी शक्स द्वारा दिया गया अब तक का सबसे बड़ा दान है आपको जानकर हैरानी होगी कि भारत और चीन के बीच जब युद्ध हुआ था तब भारत द्वारा इस्तिमाल किये गए हतियार और बारूद मीर उस्मान की पैसों से ही खरीदे गए थे अगर मीर उस्मान पांच टन सोना दान ना करते तो भारत के बड़े हिस्से पर चीन का अधिकार हो जाता मीर उस्मान द्वारा दान किये गए सोने को लेने मौजूता प्रधान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री खुद हैदराबाद गए थे ये भी जान लीजे दोस्तों कि मीर उस्मान अली ने ही भारत के पहले हवाय डे का निर्मान करवाया उस्मान या युनिवरसिटी हैदराबाद की स्थापना भी मीर उस्मान नहीं की थी जो आज भारत की सबसे बड़ी उनिवरसिटीज में से एक है उस्मान अली ने दान देते वक्त कभी किसी का मज़भ नहीं पूछा उन्होंने जहां एक तरफ अलिगर्ड मुस्लिम युनिवरसिटी को पांच लाख रुपेदान की वहीं बनारस हिंदू युनिवरसिटी को दस लाख रुपे भीजे संविधान निर्माता भीमराव अंबेटकर को मीर उस्मान अली ने 54 एकर जमीन दान दे दी जिस पर बाद में कई कॉलेज और युनिवरसिटीज का निर्मान हुआ मीर उस्मान के सादगी का इसी बात से अंदाजा लगाय जा सकता है कि उन्होंने एक टोपी और एक कंबल में अपने पूरी जिन्द की गुजार थी यहाँ तक कि उन्होंने कभी सोने और चांदी के बरतुरों में खाना तक नहीं खाया उनके लिए एक टीन की प्लेट बनाए गई थी जो वो जिन्दी की भर इस्तिमाल करते थे निजाम म्यूजियम में मौझूदा दस्तावेजों की मुताबिक मीर उस्मान का जनाजा दुनिया का सबसे बड़ा जनाजा था मीर उस्मान अली कहा करते थी कि जब तक निजाम जैसा मुसल्मान जिन्दा है इस धर्ति की तरफ कोई आँख उठा कर भी नहीं देख सकता ये वीडियो बनाने का मकसद उन लोगों की आँखे खोलना है दोस्तों जो भारत की एक जुटता पर सवाल उठाते हैं धर्म निर्पेक्ष्टा पर सवाल उठाते हैं जो हिंदू मुसलिम के भायचारे पर सवाल खड़ा करते हैं शर्मानी चाहिए उन लोगों को कि जिस में कलाम सहब मीर उस्मान सहब जैसे शक्स पैदा हुए उन महान शक्स वाले देश में इस तरह की लोग इस तरह की घटिया सोच रखते हैं अगर एक मुसल्मान होने के नातिया आपको गर मैसूस हुआ तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिए और शेर भी अजर और हम इस द्म देगल कीजियो का दोस्तों दिल सहब जरूर कीजिए और भी कीजिए यह में दोटिए संते हैं माजल कीजिए टामे जरूर क्राइक का कर देूर के सुआ को इस चूब को यहुआ सुआ कीजimme जरा जबाग तर लेक कि डोरू ऑना दोतितsol ंटरेू यह